चुनिए कोई भी एक तस्वीर, आपके मन की मुराद बहुत जल्द पूरी होने वाली है। क्या गुड न्यूज़ आपको मिलने वाली है? नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय श्री कृष्णा। कैसे हैं आप सब? हम आशा करते हैं आप सब खुश होंगे, सेहतमंद होंगे, अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ रहे होंगे। बहुत ही इंटरेस्टिंग सा टॉपिक लेकर आए हैं आपके लिए कि आपके सामने दो तस्वीरें हैं, दो नंबर हैं, आपको जो ज़्यादा आकर्षित करे उसे चुन लेना है और देखना है कि आपके मन की मुराद बहुत जल्द पूरी होने वाली, तो कौन सी मुराद है वो, क्या कुछ आपको मिलने वाला है ईश्वर की तरफ से, सब कुछ बताएंगे। आपको अपने मन को शांत करके एक ऑप्शन चुन लेना है और फिर अपनी रीडिंग देख लेना है। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक करें, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ और कमेंट बॉक्स में जय माता दी, जय श्री कृष्णा, राधे राधे लिखना बिल्कुल ना भूलें। जब भी आप उनके लिए अपना आभार व्यक्त करते हैं, आपको बहुत सारा आशीर्वाद मिलता है ईश्वर से। तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब आपने अभी तक चुन लिया होगा, अगर आपने चुना है ऑप्शन नंबर वन को, पहली तस्वीर को आपने चुना है और आप जानना चाहते हैं कि आपके मन में कौन सी मुराद ऐसी है जो पूरी होने वाली है। tarot कार्ड बता रहे हैं यहाँ पर कि आप अभी तक जितना भी संघर्ष अपनी ज़िंदगी में कर रहे थे, बहुत संघर्ष किया है आपने। देखिए, बहुत कम उम्र में आपने बहुत सारा एक्सपीरियंस हासिल कर लिया है, आपको इतना अनुभव हो चुका है, आपने जो भी हासिल किया है वो सब कुछ अपनी मेहनत से हासिल किया है। यहाँ पर कुछ भी ऐसा नहीं था कि दूसरों की सहायता आपको मिल गई है इसलिए आप आगे बढ़ पाए। आपको कोई पैतृक संपत्ति मिल गई है, कुछ माता-पिता का ऐसा नाम मिल गया है जिसकी वजह से आपको सफलता मिली है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं था। जो भी आपने हासिल किया अपने बलबूते पर हासिल किया है। तो आपने बहुत संघर्ष किया है। आपका संघर्ष कभी भी ये नहीं देखते हैं आप कि मैंने जीवन में इतना ज़्यादा संघर्ष किया है, अब कोई शिकायत नहीं करते ईश्वर से। बहुत अच्छी बात है, बहुत पॉजिटिव रहते हैं आप, कभी भी अपने मन में कोई नेगेटिव थॉट नहीं लाते हैं। आपका ये सोचना है कि जो भी ईश्वर ने मुझे दिया है मैंने उसे खुशी-खुशी स्वीकार किया, वो चाहे सुख हो चाहे दुख हो, जो भी है सब कुछ आप स्वीकार करते हैं। ये आपके अंदर एक सकारात्मक ऊर्जा है और यही सकारात्मक ऊर्जा आपको जीवन में बहुत सफलता दिलाएगी। जी हाँ दोस्तों, अब संघर्ष का समय जाता रहा, आपने बहुत संघर्ष किया है, अब आपको उसका फल मिलने वाला है। आपके मन में जो भी एक इच्छा थी बहुत दिनों से दबी हुई, शुरुआत से आप कुछ बहुत बड़ा हासिल करना चाहते थे, आपके मन में रहता था कि आप कुछ बड़ा हासिल करें, अब आपको कुछ ऐसे अवसर मिलेंगे कि आप अपने उस मन की मुराद को पूरा कर पाएंगे।
जी हाँ, आपके मन में कुछ ऐसा था लंबे समय से कि आपको बहुत बड़ी सफलता हासिल करनी है करनी है, आपको किसी जॉब में बड़ी सफलता चाहिए या तो फिर आपको अपने कैरियर में या बहुत बहुत ज़्यादा धनवान बनना चाहते हैं। इस तरह से आपके मन में जो भी इच्छा थी तो tarot card बता रहे हैं कि अब आपका समय बिल्कुल पूरी तरह से बदल जाएगा। जो आप चाहते थे वो सब कुछ आपको मिलेगा, क्योंकि आपके अंदर जो एक सकारात्मक ऊर्जा है जो ईश्वर आपको आशीर्वाद के रूप में दे रहे हैं, सब कुछ आपको वो मिलेगा जो भी आप चाहते हैं, जो भी आप ईश्वर से मांगते हैं। अब आपका समय बदल रहा है, आपको बस इसी तरह से पॉजिटिव रहना है। लेकिन एक बात है जो आपको बहुत ध्यान देनी है, वो ये है कि आपको आलस्य को हावी नहीं होने देना है। देखिए, हमारे सपने कुछ भी हों, लेकिन साकार करने के लिए हमें बहुत मेहनत करनी चाहिए। मेहनत से पीछे नहीं हटना है, बहुत मेहनत करें, दिन रात एक करके अपनी मंजिल को पाने की कोशिश करें। अब आपका समय साथ भी देगा और आपका भाग्य भी साथ देगा। आपको ईश्वर का आशीर्वाद मिला हुआ है, आप बिल्कुल भी चिंता न करें। उम्मीद है दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा। जय माता दी, जय श्री कृष्ण। अपना ख्याल रखिए। बात कर लेते हैं सेकंड नंबर के ऑप्शन की। अगर आपने चुना है महादेव की बहुत ही खूबसूरत सी दूसरे नंबर की तस्वीर और आप जानना चाहते हैं कि आपके मन की मुराद बहुत जल्द पूरी होने वाली है, आपको कोई गुड न्यूज़ मिलने वाली है, तो वो क्या है, कौन सी गुड न्यूज़ आपको मिलेगी, आपको क्या कुछ मिलेगा भविष्य में, सब कुछ बताते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे आपने जो जीवन में अभी तक देखा है, बहुत कुछ देखा है आपने, अपनों का साथ आपको मिला है लेकिन अपनों का प्यार नहीं मिला। कहीं ना कहीं आपके मन में ये रह जाता है कि जो भी आपके दिल के बहुत करीब होता है, जो आपके बहुत करीब होता है, वो आपसे दूर कर दिया जाता है। हो सकता है कि आपको कहीं बाहर रह के पढ़ाई करने के लिए भेज दिया गया हो, अपनों से, फैमिली से आपको दूर रहना पड़ रहा है, किसी जॉब के सिलसिले में, पढ़ाई के सिलसिले में आपका मन दुखी हो जाता है, अपने पेरेंट्स से दूर रहना पड़ता है, शायद आपको ऐसा कुछ लग रहा है यहाँ पर। और अब आप अपनी सफलता के लिए बहुत बहुत प्रयास कर रहे हैं। बिल्कुल भी चिंता ना करें दोस्तों, सफलता आपको ज़रूर मिलेगी। अगर आप तन मन धन से पूरी तरह से अपने पूरी तैयारी के साथ किसी भी एग्ज़ाम में बैठते हैं, कुछ भी काम शुरू करते हैं, तो आपको सफलता उसमें ज़रूर मिलेगी, ऐसा tarot card बता रहे हैं। एक बात और tarot card बता रहे हैं कि आप अकेले ही बहुत ज़्यादा संघर्ष करते हैं। कई बार आपके मन में आता है कि आप जितना भी संघर्ष करते हैं उतना फल आपको नहीं मिलता है। ये परीक्षा की घड़ी आपकी चल रही थी। ईश्वर भी देखता है कि कौन कितना कुछ कर सकता है अपने ज़िंदगी में। तो आपने जो कुछ भी किया कभी व्यर्थ नहीं जाएगा। जो भी हासिल किया, जो नॉलेज आपको मिली है, जो एक्सपीरियंस आपको मिलेगा, मिला है, वो सब कुछ आपको भविष्य में काम आएगा। आपको एक सफल इंसान बनने में बहुत मदद मिलने वाली है आपकी इस मेहनत की। बिल्कुल भी घबराए नहीं, बहुत अच्छा समय आएगा भविष्य में। एक बात और यहाँ पर दिखाई दे रही है कि tarot card बता रहे हैं कि आप बहुत बहुत भक्त हैं महादेव के या तो फिर श्री कृष्णा के, तो आपके ऊपर कुछ देवीय शक्ति का आशीर्वाद आपको हमेशा मिलता है। आपको अंदर ही अंदर एहसास हो जाता है। अगर कोई आपका करीबी है, उसके साथ कुछ होने वाला है तो आपको एहसास हो जाएगा। किसी भी इंसान को जब आप देखते हैं तो आपको एहसास हो जाता है कि इसके मन में क्या चलता है, क्या कुछ सोचता है। तो ये आपका इंट्यूशन बहुत स्ट्रांग है, आपके अंतरात्मा की आवाज़ इतनी क्लियर है कि आपको बता देती है अगला क्या सोच रहा है, सामने वाला इंसान क्या सोच रहा है। इस तरह से आप धोखेबाजों से, कुछ नकारात्मक ऊर्जा वाले लोगों से दूरियाँ बनाकर रखें। ये आपको सतर्कता दिखानी है अपनी ज़िंदगी में। अगर आप चाहते हैं कि आपको सफल होना है तो फिर आपको अपना व्यर्थ के जो दोस्त हैं आपके बहुत समय खबर ख़राब कर देते हैं, उनके साथ बैठकर आप घंटों घंटों बर्बाद करते हैं, ऐसे लोगों की संगत से आपको बचना चाहिए। इन लोगों से आप दूरियाँ बनाएं, अपने काम पर फोकस करें, जितना भी समय मिले अपने काम पर फोकस करें, अपने काम में लगाएं अपने आप को, और फिर आप देखेंगे कि सफलता आपके कदम चूमेगी। जी हाँ, बहुत अच्छा समय आएगा, आपको सब कुछ मिलेगा, बिल्कुल भी चिंता न करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय माता दी, जय श्री कृष्ण।